किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। साथियों आज 24 अक्टूबर 2022 मैं Amit Mahala, तहसील लुहारू, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, हरियाणा से बिलोंग करता हूं और हर बार की तरह आज भी हम कोई नया विषय लेकर आप लोगों के बीच में हाजिर हुए हैं। आज वीडियो तो वैसे नाइट्रोजन के ऊपर बनना था, लेकिन एक किसान साथी की हमारे बीच में जो समस्या है, बहुत कठिन समस्या उस साथी के सामने आ चुकी है। सरसों की फसल के अंदर, यानी कुछ तस्वीरें मेरे इस वीडियो के बाद आप देख पाएंगे, कुछ तस्वीरें मैं आप लोगों के बीच में शेयर करूंगा। और ये समस्या जो है, ये समस्या अगर सही मायने में हम बात करें तो अमूमन ये समस्याएं जैविक फार्मिंग करने वाले किसान साथियों के बीच में आती रहती है। इसका समाधान हम कैसे करें, इस पर कंट्रोल हम कैसे पाएं ताकि हमारी फसल जो है वो बर्बाद होने से बच सके। मेरे इस वीडियो के बाद कुछ तस्वीरें आप देखेंगे, उन तस्वीरों को देख के आप अपने आसपास जो है या आप खुद की फार्मिंग करते हैं, अगर ये प्रॉब्लम आपके पास आई हुई है या आ सकती है तो आप इस घोल का उपयोग आपको करना है ताकि ये दिक्कत आपको कभी ना आए।
किसान साथियों, आपने कुछ तस्वीरें देखी होंगी और बिल्कुल ध्यान से इन तस्वीरों को आपने देखा भी होगा। इस पर एक कीड़ा टाइप में एक कीड़ा आपको दिखाई दे रहा है जिसे हम इल्लियां बोलते हैं। और ये इल्ली की जो समस्या है, ये समस्या अमूमन हर क्रॉप्स में मिलेगी आपको, हर फसल में आपको मिलेगी। अगर हम बात करें बैंगन की बात करें, वेजिटेबल में सबसे ज़्यादा मिलती है। बैंगन की बात करें या घिया की बात करें या तोरी की बात करें या टमाटर की बात करें या अन्य कोई भी वेजिटेबल है, मोस्टली 90% वेजिटेबल के अंदर इन इल्लियों की समस्या मिलती है। अब ये प्रॉब्लम तो आपने देखी है सरसों के खेत की, ये 100 में से 10 में होता है ऐसा। रियल अगर हम बात करें 100 में से 10 में ऐसा होता है कि ये समस्या पत्तों को खाने वाली इल्लियां उसमें आ जाती हैं, लेकिन ज़्यादा ये सरसों में नहीं पाया जाता है। और ये कहाँ होता है ये भी मैं आपको एक थोड़ा सा क्लियर आज बता देता हूँ। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा, तापमान बढ़ेगा, तब तब इस इल्ली का प्रकोप बढ़ता चला जाएगा। अब आने वाली क्रॉप्स के अंदर आप बात करें, जैसे गेहूं की फसल हम लगाएंगे, क्योंकि गेहूं जैसे <clears throat> जैसे हमारे पक, पके ऊपर आएगा, गेहूं की फसल हम लगाते हैं, वो जैसे पके ऊपर आएगा तो इल्लियां उसके ऊपर अटैक करेंगी, उस दाने को खाएंगी वो। एक इल्ली वो हो गई। दूसरा, चने की फार्मिंग कोई भी साथी कर रहा है, चने के अंदर ये प्रॉब्लम आएगी, ये मैं आपको बता देता हूं, चने के अंदर ये प्रॉब्लम आएगी और चने के अंदर तो बहुत भयंकर प्रॉब्लम आएगी ये। तो इसका समाधान आपको अभी से कर लेना है। और कुछ साथियों को तो मैंने पहले भी बता चुका हूं कि कीटनाशक की तैयारी आप रोग आने के बाद मत करिए, आप पहले बना लीजिए। अगर आपको फार्मिंग ही करना है, जैविक खेती में कामयाबी अगर आपको लेनी है और उसमें कुछ हासिल ही अगर आपको करना है, तो वो कीटनाशक आपको बाद में बनाना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि वो कीटनाशक आप पहले ही बना लो। और वो बनाने का तरीका, वो एक ही कीटनाशक की आपको आवश्यकता पड़ेगी, कोई तरह तरह के कीटनाशक बनाने की आवश्यकता आपको नहीं है, और उसमें ये सब पूरा कंट्रोल हो जाएगा।
दूसरी तस्वीर आपने देखी है, उसमें जो जो आपने मीली बग की समस्या देखी है। मीली बग के ऊपर मैंने कुछ समय पहले वीडियो बनाया था और मीली बग के ऊपर तो हमें इतनी कामयाबी मिली है कि आज तक हम उस पर अनुमान नहीं लगा पाते थे। हमारी माताएं बहनें जो छत पर फार्मिंग करती थी उसके अंदर मीली बग बहुत ज़्यादा होता था। कॉटन की बात करें उसके अंदर मीली बग ज़्यादा होता था और अब तो मीली बग का प्रकोप अमूमन फसल में आने लगा है। तो ये कीटनाशक तो आपको बना ही लेना चाहिए। अब बनाना क्या है उस पर मैं आप लोगों के बीच में शेयर, कुछ मेरी तरफ से जो जानकारी है वो शेयर करूंगा। आपको केवल टू केवल, आपने चाहे कितने भी तरह के कीटनाशक बना रखे हों, आपने नीम की निमोली का बनाया, दस परनी अरक आपने बना रखा हो, खट्टी छाछ का आपने बना रखा हो, या हरी मिर्ची उसका बना रखा हो, या अदरक का आपने बना रखा हो, या कोई अन्य कीटनाशक आपने जो जैविक तरीके से बनाते हैं, आज तरह तरह के वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे जो जिसके बारे में पता नहीं कितनी कितनी तरह की कीटनाशक अलग अलग बना के आप लोगों के बीच में शेयर करने का वो काम कर रहे हैं। तो आपने कोई भी क्यों ना बना रखा हो, सबको भूल जाओ, सबको भूल जाओ। सिर्फ इस तरह की समस्या, फंगस की समस्या, वायरस की समस्या को ये बिल्कुल जड़ से खत्म करेगा। क्योंकि कनेर के ऊपर मैंने पीछे कुछ समय पहले आपको विस्तार से बताया भी था, मैंने कनेर के ऊपर कुछ समय पहले आपको विस्तार से बताया भी था। मैं कनेर के ऊपर ये तीसरा वीडियो बनाने जा रहा हूं और इसका हमने प्रैक्टिकली उपयोग किया है। और प्रैक्टिकली उपयोग भी किन जगह पर किया है हमने ये बता दूं। ये प्रॉब्लम कब हमारे सामने आई थी, मैंने मेथी लगाया था अपने खेत में और वहां पर काला महुआ हो गया। अब वो बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो रहा। नीम की निमोली का अरक मैंने उसमें डाला, नीम का तेल मैंने दस हजार पीपीएम में ला के डाल दिया, उससे भी कंट्रोल नहीं हुआ। उसके बाद हम कहीं, हमारे एक बुजुर्ग किसान साथी हैं राजस्थान से, मेरा वहां काफी आना जाना है, जब उनके बीच में हम इस बारे में चर्चाएं हुई, क्योंकि देखिए एक्सपीरियंस जिसको होता है सबसे बड़ा गुरु वही होता है। चाहे आज ठीक है हम मानते हैं हमको जानकारियां हो गई हैं, लेकिन जिससे हमने सीखा है वो हमारे गुरु हैं और गुरु रहेंगे, क्योंकि हमने उनसे जानकारी प्राप्त की है और ऐसी ऐसी जानकारी हमने प्राप्त की है जिसके बारे में हमें कह कह के नहीं पता था। तो आपको कनेर के पत्तों का कीटनाशक तैयार करना है और कनेर एक ऐसा पौधा है किसान साथियों जो आपको हर जगह मिल जाएगा। अब हर जगह की बात करें, काफी किसान साथियों के मेरे पास व्हाट्सएप भी आए कि सर कनेर कैसा होता है। आप गूगल पर जाइए, कनेर टाइप कीजिए, आपको दो तरह के पौधे दिखाई देंगे। एक कनेर को पीला फूल आता है, दूसरे कनेर को लाल कलर का फूल आता है। और जो लाल आता है वो चौड़ी पत्ती का होता है और जो पीले फूल आते हैं वो बारीक पत्ती का होता है। सबसे ज्यादा पावरफुल अगर माना जाए तो वो लाल जो पत्ते, लाल फूल का जो कनेर होता है वो सबसे ज्यादा पावरफुल होता है। और वो हमारे बुजुर्ग दादा परदादा इस कीटनाशक का उपयोग काफी समय से करते आ रहे हैं, यानी बहुत पुराने समय से करते आ रहे हैं। मैंने पीछे भी वीडियो में बताया था, जो पशु बिल्कुल खराब हो जाता था, क्योंकि उस समय इतना डॉक्टर नहीं होते थे, इतने हॉस्पिटल नहीं होते थे, इतनी जानकारियां नहीं होती थी।
लंबी बीमारी के कारण कोई भी लंबी बीमारी पशु को लग जाती थी जिससे वो ठीक नहीं होती थी। जैसे पीछे जो भी हमारे बुजुर्ग होते थे वो गाढ़ा देते थे बना बना के तरह तरह का, लेकिन उससे भी अगर आराम नहीं होता था तो उस पशु को कनेर के पत्तों का गाढ़ा पिला देते थे। ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर वो स्वर्ग सिधार चला जाता था, ताकि वो पशु परेशान ना हो, दुखी ना पाए और उससे उसका मालिक भी दुखी ना हो, क्योंकि वो ठीक होने की कंडीशन में नहीं होता था। तो कनेर के पत्तों का कीटनाशक जो है वो सबसे ज्यादा पावरफुल है। मैं इलिया, इल्ली की जो अभी यहाँ बात कर रहा हूं, जो कीड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, हमारे हरियाणा राजस्थान में इसको कीड़ा बोलते हैं, काफी जगह इसको इल्ली के नाम से पुकारा जाता है, काफी जगह इसको अन्य किसी भाषा से नाम से भी पुकारा जाता होगा। इसीलिए मैंने वो तस्वीरें आप लोगों के बीच में शेयर की हैं ताकि आप उसको सही ढंग से समझ पाए। अब वो बनाना कैसे है उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया, फिर भी मैं बता देता हूं आपको। 20 से 25 या 30 किलो कनेर की पत्तियां आपको लेनी है और वो 100 लीटर WasteDecompoजर में बारीक चटनी करके आपको उसको डाल देना है। वो 12 से 13 दिन में रेडी हो जाएगा। चाहे तो आप 10 दिन में भी उसका यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ में आपको ENHAANCER अवश्य डालना है। ये चीज मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि ENHAANCER का उपयोग जो आप करेंगे वो केवल टू केवल आपके कीटनाशक का ही काम नहीं करेगा। जो कीटनाशक आप उसमें डालेंगे उसको 10 गुना करने का काम ही नहीं करेगा, उसके साथ साथ वो ग्रोथ प्रमोटर का भी काम करेगा, ताकि जो वायरस, जो फंगस, जो इल्लियां या जो थ्रिप्स या जो कोई भी तरह की अगर बीमारी आपके पौधे को हुई, आपकी फसल को हुई या आपकी क्रॉप्स को हुई, तो उससे जो बढ़वार उसकी रुकी उसको भी चालू करने का काम ENHAANCER करेगा। तो ये चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे आने वाले समय में ये समस्याएं आपको आ सकती हैं और कन्फर्म आएगी। ये मैं बता दूं, कन्फर्म आएगी। रासायनिक गेहूं लगाने वाले किसान साथियों को भी आती हैं ये। उसके बाद वो तरह तरह के महंगे महंगे कीटनाशक बाजार से लाके डालने का काम करते हैं और फिर उन अनाज को हम खाते हैं। तो ये जो कीटनाशक है, आप पिछले कनेर के कीटनाशक जब बनाया था, एक साथी ने एक सवाल पूछा था कि जी हमारा हाथ अगर लग जाए, हमारे शरीर पर पड़े, कोई फर्क नहीं पड़ना, कुछ नहीं होगा, आप बेफिक्र होकर इसका उपयोग करवाइए। और इसकी मात्रा आपको क्या लेनी है, 100% ENHAANCER का घोल, और अगर जो फोटो, फोटो में आपने तस्वीरों में जो देखी थी, अगर ऐसी कंडीशन है तो आपको 10% कनेर के पत्तों का कीटनाशक लेना है किसान साथियों। और उसमें चाहे तो 3 से 4% आप WasteDecompoजर भी मिला सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और उसके 2 छिड़काव आप करवा दीजिए, ये आपकी समस्या बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और इसी प्रकार जो मिलीबग के साथी ने जो हमें फोटो भेजी है, मैं उनको भी कहना चाहूंगा 2 छिड़काव करवाइए, आपके खेत से मिलीबग गायब हो जाएगी।
और जिस साथी ने सरसों की ये फोटो भेजी है, मैं उनसे कहूंगा कि तुरंत आप इसका उपचार के लिए कनेर के पत्तों का कीटनाशक आप बनाइए और जल्दी से जल्दी उसको छिड़काव करने का काम कीजिए और दूसरा छिड़काव भी हर तीसरे दिन आप करवा दीजिए। आप जब दूसरा छिड़काव करवाएंगे उसके तीन या चार दिन के बाद जब आप खेत में जाएंगे तो आपको एक भी इल्ली नजर नहीं आएगी। तो साथियों, मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा। आज वीडियो तो वैसे हमें नाइट्रोजन के ऊपर बनाना था, लेकिन कोई बात नहीं है, हमारी साथी की समस्या जो थी वो बहुत विकट थी, इसलिए वीडियो हमें बनाना पड़ा। वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए इस वीडियो से संबंधित या तरल वेस्ट डिकम्पोजर की अगर आपको आवश्यकता हो, या export Quality की आवश्यकता हो, या eye drop की आपको आवश्यकता हो, या आपको fish Amrit की आवश्यकता हो, या ENHAANCER की आपको आवश्यकता हो, तो वीडियो पर दिए गए वाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके आप मंगा सकते हैं। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी समस्या अगर आपको होगी तो वो भी आप शेयर कीजिए, समय रहते हम उसका समाधान अवश्य करेंगे। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।